Welcome to my channel Abrishasvlog. अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं chana dal stew. तो यहाँ पर चने की दाल ली है मैंने हाफ़ कटोरी जितनी, जिसको मैंने धोकर अच्छे से भिगो दिया था। साथ ही दही लिया है तीन से चार टेबल स्पून जितना बगैर फिटा हुआ। दो बड़े साइज़ की प्याज ली हैं, चॉप कर लिए हैं। साथ ही लिया है लहसुन अदरक का पेस्ट दो से तीन टेबल स्पून जितना। टमाटर लिए हैं दो बड़े साइज़ के। दो हरी मिर्चें हमने चॉप कर ली थी। कुछ हमने पाउडर मसाले लिए हैं। यहाँ पर लिया है मैंने हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, सफ़ेद ज़ीरा पाउडर, कढ़ाई मसाला और यहाँ पर कुछ खड़े मसाले लिए हैं। काली मिर्चें, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और ज़ीरा, कसूरी मेथी, तेज़पात और यहाँ पर दो हमने लाल मिर्च ली हैं मोटी वाली। नमक है, लाल मिर्च पाउडर है, चिकन पाउडर है, कढ़ाई मसाला लिया है और तमाम पाउडर मसाले वन वन टेबल स्पून जितने लिए हैं। हाफ के जी चिकन लिया है और दाल को मैंने अच्छे से धो के दो घंटे पहले भिगो दिया था। तो यहाँ पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हुए पैन में ऑयल ऐड करा था मैंने फोर टेबल स्पून जितना और प्याज को हम लोग लाइट गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून जितना सफ़ेद ज़ीरा। तो यहाँ पर लाइट गोल्डन कलर आने तक प्याज फ्राई हो चुकी थी। हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर और टमाटर को सॉफ्ट होने तक कुक करेंगे। यहाँ पर टमाटर सॉफ्ट हो गए थे। लहसुन अदरक का पेस्ट तीन टेबल स्पून जितना ऐड कर दूंगी और अच्छे से मिक्स करूंगी। अब तमाम मसाले इसमें ऐड कर देंगे और इसकी इतनी भुनाई करेंगे मीडियम फ्लेम पे। और यहाँ पर पानी ज़रूर ऐड कीजिएगा वन टेबल स्पून ताकि मसाले जले नहीं। दही लिया है मैंने, दही खट्टा नहीं है, नॉर्मल दही है, दही को फेंटा नहीं है, ऐसे ही बगैर फेंटा दही है ये। इसको ऐड करके अच्छे से मिक्स करके पकाएंगे जब तक ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। यहाँ पर चिकन ऐड कर दिया है मैंने। चिकन ऐड करने के साथ ही हम लोग देखेंगे कि हमारा कलर चेंज हो गया है दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद। तो यहाँ पर दाल जो ली है मैंने बॉईल करके ली है, आप लोग भी बॉईल करके लीजिएगा तो बहुत ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर बनेगा यहाँ पर। और दाल का जो पानी, यानी जिस पानी में हमने इसको बॉईल करा था यखनी, वो मैंने हाफ कटोरी जितनी अलग से निकाल ली थी, वो भी इसमें ऐड कर दूंगी। और यहाँ पर ऐड कर दूंगी मैं थोड़ा सा पानी, हाफ ही कटोरी जितना, और कवर करके हम इसको पंद्रह मिनट के लिए कुक करेंगे। पंद्रह मिनट के बाद यहाँ पर देखते हैं तो माशाल्लाह से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी। अब इसमें ऐड कर दूंगी ब्लैक पेपर पाउडर और साथ ही ऐड कर दूंगी यहाँ पर गरम मसाला पाउडर हाफ टेबल स्पून और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। हरा धनिया या पुदीना ऐड कर देंगे, मैं पुदीना ऐड कर रही हूँ और कवर करके रख देंगे। हम इसको मीडियम फ्लेम पे दम में पाँच मिनट के बाद सर्व करेंगे। तो माशाल्लाह माशाल्लाह हमारा मज़ेदार chana dal stew तैयार है। यकीन मानिए बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है, बहुत ही क्विक रेसिपी है, विंटर स्पेशल रेसिपी है और dawat स्पेशल रेसिपी है। लाजमी इसको ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए सब आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। आज की व्लॉग में इतना ही, इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपसे मुलाकात होगी नई रेसिपी के साथ। तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दीजिए। लाइक और कमेंट करना ना भूलिएगा और लाजमी कमेंट बॉक्स में अपने प्यारे से फीडबैक शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।